यह भी कंजी इंट्रेस्टिंग है दिफाला की कंजी छोटी है कंपेर तू अगर आप डॉक्टर लाल से कंपेर करें या मेट्रोपोलिस से कंपेर करें तो काफी चोटी कंपी लेकिन हैं इंट्रेसिंग क्योंकि इनका बिजनस मोडल थोड़ा सा लगी यह सिर्फ ना ब्लड टेस्ट वगरा नहीं करती है रेडियो लोजी में और वो जो कौन-कौन से जो महंगे-महंगे वाले होते हैं इसके ने से लेकर अब तक का ट्रेक रिकोड देखेंगे तो यह बिजनस इनका काफी फास्ट ग्रोव हो रहा है चोटी साइज है तो ग्रोव करने में इजी भी होता है नए-ने लैब्स ही है और अपने आउटलेट्स खोल रहे हैं उससाब से प्रोफिट और रेवेन्यू में भी यह कुछ एक अच्छे पोजिटिव हैं क्रस्टना को लेकर इस आई-प्यो को लेकर एक इशू रहेगा इस आई-प्यो में कि आई-प्यो आने के बाद जो प्रोमोटर्स की होल्डिंग है वो गटकर 27% रह जाएगी आम तो पर 27% की होल्डिंग कम आपको comfort लेती लेकिन कु ग्रोथ में लगाते हैं कंपनी बड़ी बनाते हैं और ऐसा नहीं कि जिन प्रोमोटर्स की स्टेक कम हो वो कंपनी कभी successful नहीं हो सकते हैं कि एक्जामपल आपने इनफोसिस में देखा जा प्रोमोटर्स की स्टेक 5-6% ही हुआ करती थे फिर भी कंपनी कहां से कहां होगे मैं यह नहीं करा, यह इनफोसिस है, मैं जस्त ऌही लगाता है कि प्रोमोटर्स की स्टेक काफी रहे घैन ही सब्सक्ता है लेकि फिर भी इस कंपनी में गर्ष की opportunity है, मुझे लगता है अच्छी field में अच्छी जग finance की उम्मीदय आप अर दख सकतें और उस हिसाब से इसमें से देवियनी में भी लगा सकते हैं